दोस्तों, एक और kundli analysis करने जा रहा हूँ। इनका डेट ऑफ़ बर्थ है 28 जून 1993, बारह बजकर तैंतालीस मिनट कोलकाता में इनका जन्म हुआ। कन्या लग्न की इनकी कुंडली बनती है और तुला इनकी राशि बनती है। चंद्रमा इनके सेकंड हाउस में वर्गोत्तम होकर बैठे हुए हैं। महादशा भी गुरु ग्रह की चल रही है, जो इनकी तीसरी दशा है, 2030 तक इनकी ये दशा चलने वाली है। और मंगल इनके मांगलिक दोष बना रहे हैं, जो काफी ज्यादा सिंह राशि में, अग्नि राशि में अग्नि तत्व बैठा हुआ है, अग्नि ग्रह बैठा हुआ है, तो मांगलिक दोष काफी ज्यादा है इनका। मांगलिक दोष की कुंभ विवाह जरूर कराएँ। मंगल दोष का आप उज्जैन में मंगल नाथ का मंदिर है, वहां पर जाकर दर्शन जरूर करें, आपको निश्चय फायदा होगा। दशा आपकी गुरु ग्रह की चल रही है, जो चौथी व सातवें भाव का मालिक बनते हैं, सुख भाव का व शादी के भाव का, मतलब शादी तो आपकी गुरु की दशा में होगी ही होगी। दो अच्छे भाव का, दो केंद्रों के मालिक का होकर गुरु लग्न में ही बैठे हैं, जो आपको जीवन में काफी ज्ञान और नॉलेज एक्सपीरियंस करवाएँगे। लेकिन तीसरी दशा होने के कारण, विकट नामक दशा होने के कारण काफी कष्ट देती है, संकट देती है, दिक्कतें देती है। लेकिन आपको बहुत जगह पर यह वित्तीय कृपा भी करेगी, वित्तीय प्राप्त होगी, वित्तीय कृपा प्राप्त होगी आपको, जगह जगह पर फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स दूर होगी, हर जगह आपको सपोर्ट मिलेगा। धार्मिक प्रवृत्ति के बनोगे, स्पिरिचुअल प्रवृत्ति के बनोगे, स्पिरिचुअल कार्य करोगे, धार्मिक कार्य करोगे, गुरु की वजह से आपके सारे अधूरे कार्य बनेंगे, क्योंकि ईश्वरीय कृपा आपको मिलेगी। गुरु की पांचवी दृष्टि आपके स्टडी के ऊपर, प्रेम के ऊपर, संतान के ऊपर पड़ती है, तो आपके सारे गुरु की कृपा से जरूर पूरे होंगे। सातवीं दृष्टि अपने ही भाव पर पड़ रही है, तो शादी में विलंब जरूर हो सकता है, लेकिन शादी आपकी जरूर होगी। नौवीं दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ रही है, तो भाग्य को बुलंद करेगा। शादी के बारे में बता रहा हूं, मैरिज के बारे में डीपली। देखो, आपको लिखा हुआ समझना है तो वीडियो की आप आवाज सुन सकते हो, जिससे आपको सारी चीजें क्लियर होगी। गुरु सेवंत हाउस पर दृष्टि डाल रहा है, गुरु की स्वयं की महादशा भी चल रही है, और गुरु गोचर में शुक्र के साथ 2024 जून से यह संबंध बना रहा है। 2024 जून तक आपका यह संबंध बना हुआ है। तो शादी फिक्स होने के योग जो बन रहे हैं 2024 जून तक बन रहे हैं। और शादी शनि वक्री होकर तीसरी दृष्टि से सेवंथ हाउस में होने की वजह से, शनि वक्री होने के कारण सेवंथ हाउस पर दृष्टि होने की वजह से आपके शादी में डिले जरूर होगा, लेकिन शादी शनि आपको 2025 तक करवा कर छोड़ेगा। 2025 फेब तक आपकी शादी हो जाएगी, पूरे योग उसमें बने हुए हैं। सगाई 2024 जून तक भी हो सकती है, नवंबर तक भी आपकी हो सकती है, जून तक रिश्ता आ जाएगा और नवंबर तक सगाई फिक्स होकर शादी आपकी 2025 फरवरी तक हो जाएगी, उसके योग पूरे बने हुए हैं।
आपकी शादीशुदा लाइफ भी अच्छी रहेगी, हालाँकि मांगलिक दोष होने की वजह से काफ़ी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ेगा, लेकिन मंगल दोष ने पहले ही आपका शादी में डिले कर दिया, काफ़ी दिक्कतें दे दिया, तो अब आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन शनि की दृष्टि आपके सप्तम भाव पर होने की वजह से थोड़ी सी अलगाववादी स्थिति भी बन सकती है, इससे आपको दिक्कत हो सकती है। तो इस चीज़ के लिए मंगल दोष की आप पूजा जरूर करें। बात करता हूं करियर लाइन के बारे में। सूर्य आपके दसम भाव में बैठा है, बुध उससे एक कदम आगे बैठा है। इस वजह से आपके जीवन में करियर में बहुत अच्छा आपके अपॉर्चुनिटीज भी आएगी, आप काफ़ी आगे बढ़ोगे। राहु मेहनत करवा कर ही आपके भाग्य में तरक्की देगा, क्योंकि राहु आपके तीसरे भाव में नीच का होकर बैठा है, इसलिए आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। किसी के ऊपर भरोसा न करें, धार्मिक कार्य करें। केतु आपके भाग्य भाव में बैठा है तो धार्मिक कार्य करें, स्पिरिचुअल काम करें, गुरु की सेवा करें, आपको केतु कभी परेशान नहीं करेगा और भाग्य आपका साथ देगा, नहीं तो केतु भाग्य में रुकावटें डालता है। चंद्र आपके मन का मालिक होकर, चंद्र आपके मन का मालिक होकर, लाभ का मालिक होकर दूसरे भाव में बैठा है, जो यह एक तरह का धन योग बनाता है। जब भी लाभ का मालिक होकर शुभ ग्रह जब धन भाव में जाता है तो धन और लाभ का योग बनाता है, तो जीवन में, करियर में फाइनेंशियल काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। बात करता हूँ ग्रहों के बारे में, समझाता हूँ आपको। गुरु आपकी कन्या राशि में, शत्रु राशि में है, जो ओके ओके है। चंद्र आपके दूसरे भाव में है, लेकिन शत्रु राशि में है, फिर भी लेन देन में थोड़ी सी ध्यान रखें, बाकी आपको चंद्र काफ़ी फायदा कराएगा, धन योग बना रहा है। राहु तीसरे घर में नीच का है, तो दिक्कतें देगा। शनि छठे भाव में है, वक्री होकर है, अपने भाव से संबंध बना रहा है, तो छठे भाव से आपके शत्रुओं से आपको जीत दिलाएगा, लेकिन आपको थोड़ा ध्यान रखना है। शुक्र आपका अस्त है, पत्नी के साथ अनबन होने के योग है, लेकिन पत्नी के आने से धन योग बनेगा। केतु आपका नीच का है, जो भाग्य में रुकावट डालता है। बुध आपका अच्छा है और मंगल भी आपका मांगलिक दोष बना रहा है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। सूर्य आपका अच्छा है, जो भाग्य में और भाव में, अच्छे भाव में बैठा है, जो आपको हर जगह पे सफलता देगा, तरक्की देगा और फायदा करवाएगा। ये सारे ग्रहों के मैंने आपको बता दिए हैं। अब मैं आपको उपाय बताने जा रहा हूँ, जो आपको उपाय क्या क्या करने हैं। हल्दी डालकर नहा लेवे, जिससे शादी के योग बनेंगे। कात्यायनी महामंत्र व शिवलिंग पर इत्र व हल्दी का अभिषेक करें। मंगलवार का उपवास करें, सुंदरकांड पढ़ें, सुनहला रत्न धारण करें ताकि आपकी शादी जल्दी से जल्दी इसी साल हो जाए। सूर्य को जल देवे, शुक्र मंत्र का जाप करें, ओम द्राम द्रीम द्रोम से शुक्र देवाय नमः, इससे आपको फायदा होगा।